नमस्कार डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है करंट अफेयर बूस्टर के हमारे फोर्थ सेशन में। आज हम बात कर रहे हैं बहुत ही हॉट टॉपिक की जिसने पूरी दुनिया के स्टॉक मार्केट्स में और चाइना के स्टॉक मार्केट्स में आग लगा रखी है, और वो है Chinese communist versus the big tech. तो चाइना के जो साम्यवादी लोग हैं उन्होंने अपनी ही बिग टेक्नोलॉजी कंपनीज के ऊपर युद्ध घोषित कर दिया है। तो ऐसा क्या हो गया भाई, और ये पूरी दुनिया पर किस तरह का असर डालेगा आने वाले दस सालों में, आइए इसको देखते हैं। Chinese communist versus the big tech. अभी तक हमारी सीरीज में तीन सेशन हो चुके हैं, आज ये चौथा है। चारों अच्छे से देख लीजिएगा। अगर आप देख रहे हैं वेस्ट की big tech companies, Facebook, Amazon, Google, Netflix, Twitter, Uber, Spotify, Expedia etcetera, इन सभी पश्चिमी कंपनियों ने एक एक बिजनेस वर्टिकल पकड़ रखा है। कुछ लोग मल्टीपल वर्टिकल्स में भी हैं। पिछले 20 सालों में चाइना की एक बहुत बड़ी सफलता यह रही, for every western company that you see on the screen there was always one Chinese alternative और टू चाइनीज ऑल्टरनेटिव्स। और ये सारे ऑल्टरनेटिव्स चाइना के 140 करोड़ नागरिकों के इतने बड़े व्यापार को, इतने बड़े इकोसिस्टम को अच्छे से सर्व कर रहे थे। आफ्टर ऑल पिछले 20 सालों में चाइना की पर कैपिटा इनकम बहुत तेजी से बढ़ी है। टुडे प्रति व्यक्ति औसत आय चीन की दस हजार डॉलर हो गई है, भारत की आज की तारीख में दो हजार डॉलर है। तो लोकल चाइनीज मार्केट भी अगर कोई कंपनी कैप्चर कर ले तो उसका valuation hundreds of billions of dollar हो जाएगा स्टॉक मार्केट में। और इन सभी एंटरप्रेन्योर्स ने यही किया। तो हुआ ये कि पिछले 20 सालों में, यानी 2020 आते आते, ये सभी लोग, they were the darlings of China and also of the stock market. Chinese समाज में इन लोगों को बहुत इज्जत मिलती थी, लोग इनकी तरफ देखते थे। चाइना का जो यूथ था वो आगे बढ़ बढ़ के इन कंपनियों को ज्वाइन करने के लिए लाइन लगाता था। पिछले पांच साल में ये सब चेंज हो गया है। अब चाइना का यूथ सरकारी नौकरियों में जाने को अपनी नंबर वन प्रायोरिटी बना चुका है। अभी सेशन समाप्त होते होते आपको समझ में आ जाएगा इतना बड़ा परिवर्तन अचानक से क्यों आ गया। तो I hope अभी तक की कहानी आपको क्लियर है। So this is the story of great success. लेकिन अचानक से इस पूरी कहानी पर एक ग्रहण लग गया और हमने अक्टूबर 2020 में पहली बार यह सुना कि Jack Ma, the dynamic entrepreneur of Alibaba group, अचानक से वो सीधे शी जिनपिंग के निशाने पर आ गए। एंट ग्रुप का बहुत बड़ा सक्सेसफुल आईपीओ आया, वो पूरा आईपीओ स्क्रैप कर दिया शी जिनपिंग ने। तो ऐसा क्या हो गया, ऐसा इन्होंने क्या बिगाड़ दिया जो चाइना के लिए कल तक सितारे होते थे, चाइना का बच्चा बच्चा इनके जैसा बनना चाहता था, तो क्या हो गया भैया, ग्रहण क्यों लग गया?
ओ हो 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 हो, फरवरी 2021 से लेके जुलाई 2021 तक ब्लूमबर्ग का पोर्टल हमें बताता है टेंसेंट, अलीबाबा, मैतुआन, ये वहां की बहुत बड़ी डिलीवरी कंपनी है, पिनदुओदुओ, K T, J D dot com, Baidu, Xiaomi, इन सब का मार्केट वैल्यूएशन टोटल 800 अरब डॉलर तक गिर गया है। This is something huge. तो ऐसा क्या हो गया, ये कंपनियां अचानक से इतना तेजी से शेयर प्राइसेस इनकी गिर के इनका वैल्यूएशन क्यों गिर गया? वेल, मैं आपको इसकी बहुत सरल कहानी एक चार्ट के जरिए समझाता हूं। कहानी कहां से शुरू हुई और आज कहां आ गई और अब अगले 10 साल में कहां जाएगी। So this topic is actually very crucial. ये अंडरस्टैंडिंग में तो मदद करेगा ही, एग्जाम्स में, वाइवा में और इंप्रेशन जमाने में भी दूसरों पे बहुत मदद कर सकता है। ठोको ताली बोलो, संदीप सर जिंदाबाद। सारे सेशंस को लाइक करो, शेयर करो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। इस चैनल को बड़ा बनाना अब आपकी जिम्मेदारी है। मैं आपके ऊपर डिपेंडेंट हूं भैया पूरी तरह से। आप जितना सपोर्ट करोगे हम उतना ज्यादा आपके लिए कंटेंट लाते रहेंगे, लेकिन करना आपको है। तो कहानी शुरू होती है 1980s और 1990s से। चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी ने जब पहली बार इंटरनेट देखा तो उसके हाथ पांव फूल गए, क्योंकि उसको यह समझ में आया कि इंटरनेट तो लोगों को आपस में जोड़ देता है, तो पार्टी से तो लोगों का पूरा का पूरा डर ही हट जाएगा। तो चाइना ने अपने चाइना के इंटरनेट को सबसे पहले अलग कर लिया, फायर वॉलिंग कर ली। So there is a great Chinese internet firewall. बाहर का कुछ अंदर नहीं आ सकता, अंदर का कुछ बाहर नहीं जा सकता। बॉलीवुड के गाने से प्रेरित हुए थे वो, अंदर से कोई बाहर न जा सके। समझ में आया आपको? नहीं नहीं, सीरियसली बोल रहा हूं यार, तुम मुस्कुराने लग गए क्या? सीरियस स्टूडेंट नहीं हो यार तुम। China's great internet firewall actually isolated the Chinese internet ecosystem from the world and it also gave a massive censoring tool to the communist. China की किसी भी इस तरह के ऑनलाइन सोशल मीडिया पोर्टल पे जिसपे रोज अरबों पोस्ट आती हैं, अगर आपने शी जिनपिंग के खिलाफ कुछ लिख दिया, वो पोस्ट कुछ सेकंड में अपने आप गायब हो जाती है और आप भी गायब हो सकते हो उसके कुछ मिनटों के भीतर। समझ में आ रहा है आपको? इतना भयंकर सिस्टम बना रखा है, जेल है practically, blocking global tech giants. लेकिन चाइना ने उसके बाद एक दूसरा ट्रम्प कार्ड चल दिया। चाइना ने क्या बोला कि भाई अगर गूगल मेरे यहां काम करेगा तो गूगल को मेरे हिसाब से काम करना पड़ेगा। अब मेरे हिसाब से का क्या मतलब? 1989 में 4 जून को थियाननमेन चौक में मैं कम्युनिस्ट पार्टी ने 10,000 कॉलेज के स्टूडेंट्स पर टैंक चला दिए, ये तुम नहीं बता सकते, गूगल सर्च में ये नहीं आना चाहिए। तो गूगल ने कहा ऐसा होगा तो हम चाइना छोड़ देंगे। चाइनीज कम्युनिस्ट ने कहा बी माई गेस्ट लीव। वो सब चले गए और चाइना की कंपनियां खड़ी हो गई, क्योंकि चाइना के 140 करोड़ लोगों को कुछ तो चाहिए ही था। एक एक करके सारे अमेरिकन जायंट्स सबको बाहर कर दिया, हटा सावन की घटा, सब बाहर, और चाइनीज कंपनियां ग्रो हो गई। और चाइना के लोगों को तो कईयों को पता भी नहीं होगा कि तियाननमेन चौक जैसी कोई घटना हुई थी। आप बात समझ रहे हैं किस तरह का एक पूरा मैट्रिक्स बना दिया है। आपने मैट्रिक्स मूवी देखी कि नहीं तो आपको रेलेवेंस समझ में आएगा।
तो चाइना की ये कंपनियाँ बहुत बड़ी हो गई, ये दुनिया भर में काम करने लगी क्योंकि कोई दूसरा देश तो इनको रोक ही नहीं रहा था। तो glory days of hyper growth था, मतलब इतनी भयंकर ग्रोथ, इतनी भयंकर ग्रोथ। तो इन कंपनियों ने यह समझ लिया कि भाई अब हम तो शहंशाह हैं, हम जो टेक्नोलॉजी चाहें बना सकते हैं, हम जो प्रोडक्ट्स लाना चाहें फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी में ला सकते हैं, हम जितना डेटा चाहें ले सकते हैं, जो इनोवेशन करना चाहें कर सकते हैं, और हम तो इस देश में everyone loves us including the communist, otherwise वो हमको इतना बड़ा ही क्यों होने देते। तो ये जो एक रोमांस था ये काफी लंबा चल गया, 20 सालों तक चल गया। लेकिन अल्टीमेटली हर रोमांस में कहीं ना कहीं बहुत बड़ी दरार तो पड़ी जाती है। धीरे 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 2015, 16, 17 तक इनकी फाइनेंशियल और डेटा पावर की ताकत अनाप शनाप बढ़ गई इन चाइनीज कंपनीज की। और क्योंकि इनको चाइना के लोग बहुत प्यार करने लगे थे, पसंद करने लगे थे, तो धीरे धीरे ये कम्युनिस्टों को खटकने लग गए। उसके अलावा a lot of people, while they love these companies, many of them were very critical of these companies. China में कई लोग इन कंपनियों को खूब गालियाँ देते हैं, क्योंकि जैसे डिलीवरी सर्विस वाली कंपनी है वो खूब काम करवाती है अपने लोगों से और सैलरी अच्छी नहीं देती है। जैक मा तो आगे बढ़ के बोल चुके हैं कि चाइना को महागुरु बनाना है, विश्वगुरु बनाना है। चाइनीज भाषा में बोले हैं कि महागुरु विश्वगुरु बनाना है तो 996 करना पड़ेगा, 9 से 9 हफ्ते में 6 दिन काम करना पड़ेगा। धीरे धीरे क्या हुआ, लोग ये लिखने लग गए चाइनीज इंटरनेट पे, जिससे कम्युनिस्ट पार्टी के कान खड़े हो गए कि ये तो एक्सप्लॉइटेशन है, ये तो हमको मूर्ख समझते हैं। और आपको पता है ना, वहाँ पर एक पूरी पूरी counter culture movement, do nothing, मतलब सोए रहो दिन भर, ऐसी एक काउंटर कल्चर मूवमेंट शुरू हो गई। तो कम्युनिस्ट लोग इस चीज से बहुत सख्ते में आ गए कि ये चल क्या रहा है, एक तो ये इतने ताकतवर, प्लस लोग इनसे नफरत भी करते हैं, लोग इनसे प्यार भी करते हैं। इसी समय 2012-13 के बाद शी जिनपिंग का उदय हुआ और ये एक हाइपर नेशनलिस्ट आदमी है, ये केवल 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 कम्युनिस्ट पार्टी देखना चाहते हैं और कुछ भी नहीं। इन्होंने 2017-18 से सेंस करना शुरू कर दिया कि एक पैरेलल पावर सेंटर, चाइना का Big Tech जो है ये एक पैरेलल पावर सेंटर बन चुका है। फाइनली 2020 में इनका ऑर्डर जारी हुआ, कट देम टू साइज, खत्म कर दो इन सबको, इनकी सारी ताकत निकाल दो और अब इसके बाद ये वही करेंगे जो हम बोलेंगे। इसी तरह उन्होंने बोला होगा, तो उन्होंने किसको बोला और क्या बोला और उसका क्या परिणाम हुआ, आइए मैं बताता हूँ। पर यह लंबी कहानी आपको सरल भाषा में समझ में आ गई। कुछ ही महीनों में इनका मार्केट वैल्यूएशन 800 बिलियन से ज्यादा नीचे आ गया। शी जिनपिंग को फर्क ही नहीं पड़ रहा है, उनको कोई चिंता नहीं है इस चीज की, मतलब उनका गोल कुछ और ही है। And some of the largest internet giants are seeing huge sell offs. Actually हुआ ये कि इनका जो इतना तेजी से उदय हुआ और इनके फाउंडर्स इतने अमीर हो गए, चाइना की पूरी सोसाइटी ऑन द होल तो अमीर हुई है ten thousand dollar per capita income, लेकिन आप सभी जानते हैं, भारत की स्थिति भी देखेंगे कि ये जो पर कैपिटा इनकम है ये बहुत मिसलीडिंग होती है। भारत में जिनी कोएफिशिएंट 0.6, 0.7 की रेंज में चल रहा है आज। इसका मतलब कि ये पर कैपिटा इनकम का आंकड़ा भी पूरी तरह से मिसलीडिंग है। गरीबी बहुत भयंकर है और अमीर 10% बहुत ऊपर है, तो एवरेज ऊपर आ जाता है। सेम थिंग इन चाइना, गरीबी और इनइक्वालिटी बिल्कुल आंखों से दिखती है। ये चीज आने वाली रेवोल्यूशन का संकेत हो सकता है जो कम्युनिस्ट पार्टी नहीं चाहती। आप समझ रहे हैं, काफी समय तक कम्युनिस्टों ने Big Tech की पावर को पूरी तरह इग्नोर किया, क्योंकि पश्चिम के लोगों को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए हमारे पास ये कंपनियां हैं, ये बहुत अच्छा जवाब था। और दुनिया की top 50 market capitalisation in technology की कंपनियों की जब सूची बनती थी उसमें चाइना के 5-6 नाम आ जाते थे, तो चाइना का एक परचम बुलंद हो जाता था। तो they were very happy that these companies were doing very good, but soon it became an existential issue. हुआ यह कि जब लोगों ने इनके बारे में 996, टफ टारगेट, पुअर पे पे गालियां देना शुरू की तो कम्युनिस्ट लोग थोड़े से घबरा गए और उनको समझ में आ गया कि we have to be seen to be standing with our people, not with these companies. और 2019 तक यह तय था कि अब कुछ ना कुछ होगा। दूसरा जो बहुत बड़ा खेल इसमें हुआ, ये कंपनियां इनके पूरे सुपर एप्स हैं। तो अब अलीबाबा का जो ऐप है उसमें वो पूरा पेमेंट का सॉल्यूशन भी दे रहा है, रिटेलिंग भी कर रहा है, डिलीवरी भी कर रहा है, मतलब एंड टू एंड। आप एक बार आ गए तो आपको कहीं जाने की जरूरत ही नहीं है। That makes a Chinese citizen stick to that app. अब वो कंटिन्यूअस डेटा माइनिंग करे जा रहा है, करे जा रहा है। और धीरे धीरे क्या हुआ कि ये जो बड़ी 10-15 इंटरनेट कंपनियां चाइना की बनी, इनके पास चाइना के 140 करोड़ लोगों के बारे में ऐसी ऐसी जानकारियां आ गई जो कम्युनिस्टों के पास भी नहीं थी, जबकि उनका तो इतना बड़ा सर्वेलांस पुलिस स्टेट चलता है। तो फिर फाइनली ये तो तय था कि कहीं ना कहीं हमला होगा, लेकिन हमला शुरू नहीं हो रहा था। फिर हमला शुरू करने का मौका, आप बैल मुझे मार, ये काम किया परम प्रतापी जैक मा ने, और उनके सारे पर ही कतर डाले शी जिनपिंग ने एक झटके में। अलीबाबा का फाउंडर भयंकर जोश में आ गया और एक दिन एक पब्लिक मीटिंग में जहां सामने बैंकिंग रेगुलेटर बैठा हुआ था, जैक मा ने बोला कि ये चाइना का बैंकिंग सिस्टम क्या चल रहा है, आप लोग कैसी नीतियां बनाते हो, आपने बैंकों को पॉन शॉप्स बना के रखा हुआ है, हर चीज के लिए कोलेटरल मांगते हो, ऐसे में फाइनेंशियल इनोवेशन कैसे होगा। अब इसमें जैक मा ने बेसिकली दो बार तलवार से वार कर दिया शी जिनपिंग के। पहला कैसा कि तुम लोगों को आता ही नहीं बैंक चलाना, ये तो चाइनीज सहन करेंगे ही नहीं कम्युनिस्ट। और दूसरा और ज्यादा गहरा वार, शी जिनपिंग चाइना की financial instability, potential financial instability से बहुत परेशान है, क्योंकि इनकी पूरी जीडीपी की growth is investment driven and that investment is debt driven, और उनका डेट टू जीडीपी रेशियो बहुत अनाप शनाप बढ़ गया। लेकिन अभी तक चाइना कोलैप्स इसलिए नहीं हुआ बिकॉज ग्रोथ स्टोरी इंटैक्ट है, वो एक अपने आप में पूरी अलग स्टोरी है। तो शी जिनपिंग पर्सनली पिछले पांच साल से फाइनेंशियल स्टेबिलिटी, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी पे काम कर रहे हैं। ऐसे में आता है जैक मा और बोलता है ये क्या तरीका है, तुमको बिना कोलैटरल के लोन देने चाहिए। तो यहां आके शी जिनपिंग बोले अत्ता माजी सटकली, और उन्होंने तुरंत state administration for market regulation SAMR को बोला निपटा दो इस आदमी को। और उसके बाद इनका जो एंटी ट्रस्ट कंपटीशन रेगुलेटर है, आपको जान के सुन के हंसी आएगी, ये जो एसएएमआर है इसमें पता है कितने का स्टाफ काम करता है? पचास। और ये अलीबाबा और टेंसेंट इन सब में लाखों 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 लोग काम करते हैं। तो ये पचास लोगों की छोटी सी एजेंसी इनको नोटिस भेज के इनसे डेटा मांग रही है और वो जो डेटा आ रहा है उसको हैंडल करने का उनके पास स्टाफ ही नहीं है। इस चक्कर में एसएएमआर की साइज बहुत बढ़ने वाली है। तो ये एंटी ट्रस्ट रेगुलेटर ने इनके ऊपर इंक्वायरी खोल दी और इनको बोला तुम्हारी प्रैक्टिस है तब हमको बारीकी से देखनी है, तुम कौन सा डेटा, मतलब बेसिकली कि तुम्हारा सारा डेटा हमको दो तो जरा एक बार। यहां से इनका जो पतन शुरू हुआ एक एक करके, एसएएमआर ने पब्लिक इशू स्क्रैप करवा दिए। और अभी दीदी चूजिंग ने जब बोला कि मैं अमेरिका में पूरा पब्लिक लिस्टिंग करूंगा, तो अगले दिन ये ऑर्डर आया कि दीदी चूजिंग का जो ऐप है वो चाइना के सारे ऐप स्टोर से हटा दो, कंपनी खत्म हो जाएगी। तो इनका पूरा वैल्यूएशन ही नीचे उतर गया। इतनी ताकत है इनके पास, लाइफ एंड डेथ की पावर है कि तुमको अमेरिका में आईपीओ लाना क्यों है, आपको समझ में आ रहा है। इस वजह से दुनिया भर के इन्वेस्टर जो कल तक these companies were the darling, अब वो सब सेल ऑफ कर करके भाग रहे हैं। मार्केट वैल्यू में इरोजन हो रहा है, हैंगसेंग इंडेक्स लगातार गिर रहा है और कई लोग अब खरीदने के लिए बाजार में आ गए कि इतने सस्ते में ये कंपनियां तो कभी मिल ही नहीं सकती। और शी जिनपिंग इनको मार तो सकते ही नहीं क्योंकि अपने पैर पे फाइनली थोड़ी कुल्हाड़ी मार के एक बार दिखाने के लिए मार सकते हैं, लेकिन पैर काट थोड़ी डाल, इसलिए कंपनियां तो जिंदा रहेंगी। तो अब लोग इनके शेयर्स भी खरीदने लग गए फॉरेन इन्वेस्टर्स। एनीवे, तो एसएएमआर ने अभी अभी क्या किया, कुछ ही दिनों पहले चाइना की सारी बड़ी कंपनीज को डायरेक्ट वार्निंग जारी कर दी कि तुम्हारी सारी डेटा की सिक्योरिटी हमको चेक करनी है और तुम ये जो चाइना के बाहर लिस्टिंग के लिए जा रहे हो हमको अब एक एक चीज चेक करनी है। इस वजह से Tencent, Alibaba, JD dot com, Baidu, Meitu, इन सब पे प्रेशर भयंकर आ गया है। बेसिकली अब ये कंपटीशन लॉ जो एक छड़ी चल रही है एसएएमआर की, ये फिनटेक और वर्कर ट्रीटमेंट, सैलरीज ढंग से देते हो कि नहीं, तुम्हारा व्यवहार डिसिप्लिन्ड है कि नहीं, और डिसिप्लिन का मतलब है कि तुम कम्युनिस्ट पार्टी के सामने चुपचाप सिर झुका के खड़े रहो, ज्यादा उछलने की कोशिश मत करो, उड़ने की कोशिश मत करो। और सरकार ने आगे बढ़ के स्टेट मीडिया को इंटरव्यू में बोला कि हम इंक्लूसिव और कॉशियस रेगुलेशन पिछले 20 साल से चला रहे थे, जिसमें हमने इनको बोला था जो मर्जी में आए करो, अनफेटर्ड ग्रोथ।
आज हम साइंस एंड इनोवेशन रेगुलेशन कर रहे हैं कंज्यूमर्स को प्रोटेक्ट करने के लिए। अब आप भी समझते हैं कंज्यूमर प्रोटेक्शन तो एक शील्ड होती है, असल में अथॉरिटेरियन सरकार उसकी आड़ में अपना उल्लू सीधा करती है। चाइना से बड़ा एग्जाम्पल मिल नहीं सकता। जो आखिरी पॉइंट है वो आप जरूर देख लेना दोस्तों, आंखें खोल देने वाला है। चाइना ने खुल्लम खुल्ला, चाइना ने अमेरिका जो बाइडेन पे युद्ध की घोषणा कर दी है, टेक्नोलॉजी युद्ध की, लॉन्ग टर्म टेक डीकपलिंग। हम अमेरिका के साथ आज जो ऐसे टेक्नोलॉजी में उलझे हुए हैं, हम पूरी तरह अलग हो जाना चाहते हैं, हमको हमारा चाहिए अब सब कुछ। और ये करने का काम ये टेक्नोलॉजी कंपनीज करेंगी, तो तुम आर एन डी में इन्वेस्ट करो, सिर्फ ज्यादा धंधा ज्यादा धंधे के लिए नहीं, कैसे अमेरिका से पूरी टेक्नोलॉजी डीकपलिंग करें ये अब तुम करो। तो पहले पकड़ लिए कान और अब उनको बोल रहे हैं ऐसे चलो। तो क्या ये कंपनियां जो पूरी तरह से कंज्यूमर इंटरनेट फर्म्स हैं, आर एन डी फर्म्स बन पाएंगी? ये तो अगला 20 साल हमें बताएगा, but this is the story of what China has done to its own companies. साथियों, हमारे बहुत प्यारे सब्सक्रिप्शन कोर्सेस हैं। अगर आपको करंट अफेयर के बहुत प्यारे सेशंस अटेंड करने हैं प्रोफेशनल लेवल के, सीए बूस्टर प्रीमियम और Power of 10 के, आप ज्वाइन करें। इस वीडियो के नीचे भी एक ज्वाइन का बटन है, आप मेरी साइट पर भी पीटी की आ सकते हैं। आज ज्वाइन करेंगे तो सीए बूस्टर प्रीमियम के 267 सेशंस रेडी मिलेंगे और Power of 10 के 56 सेशन रेडी मिलेंगे। तो ये अपने आप में ही वैल्यू फॉर मनी है, आगे बढ़ो, एनरोल करो। तो ये था Chinese communist versus big tech. कैसा लगा आपको? अगली क्लास में मैं कौन सा टॉपिक लूं मुझे जरूर बताइएगा। नमस्कार, जय हिंद।